समझते हैं क्या होती हैं एस्चुरीज। इनको हिंदी में क्या बोलते हैं? ज्वारनदमुख, ठीक है ना। अगर आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा तो कि डेल्टा और estuary में क्या अंतर होता है, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस लेक्चर में हम जानेंगे डेफिनेशन, Features and Functions के बारे में। जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें जानेंगे इंपॉर्टेंस एंड थ्रेट्स के बारे में। सो स्टार्ट करते हैं। सो पहले definition. So estuaries are coastal ecosystem, ठीक है ना। ये तटीय पारितंत्र हैं क्योंकि तट पर पाए जाते हैं। किसके तट पर? समुद्र के तट पर। Where fresh water from rivers and stream, नदियों से क्या आता है? फ्रेश वाटर, ठीक है ना, जिसको आप पी सकते हो। और समुद्र से क्या आता है? सॉल्ट वाटर। तो ये क्या बह कर आ रहा है? फ्रेश वाटर। यहाँ पे क्या है? ये समुद्र है, तो यहाँ पर ये, ये जो एरिया है ये क्या है? Estuary है, ठीक है ना। तो यहाँ फ्रेश वाटर मिल रहा है और यहाँ से सॉल्ट वाटर मिल रहा है, तो ये बन रहा है एक तरीके का estuary. तो ये क्या हो गई हमारी डेफिनेशन। डेल्टा भी लगभग ऐसे ही होते हैं, बट ये चौड़ाई इनकी ज़्यादा होती है, कुछ इतने चौड़े होते हैं। ये जो बीच बीच में लैंड होगी, पानी बह रहा होगा, फिर लैंड होगी, फिर पानी बह रहा होगा, ठीक है ना। Estuary में ये चौड़ाई बहुत ज़्यादा नहीं होती है, सीधे पानी बड़ी तेज़ी से फ्लो हो जाता है। Okay, so these unique environment are characterized by the gradient of salinity and are home to a diverse area of plant and animal species, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पर सैलिनिटी, इस जगह पे सैलिनिटी ज़्यादा होगी और यहाँ पर कम होगी। यहाँ पर कम क्यों होगी? क्योंकि यहाँ पर फ्रेश वाटर मिल रहा है और यहाँ पर सॉल्ट वाटर ज़्यादा है तो यहाँ पर ज़्यादा होगी, ठीक है ना। तो इससे क्या होता है कि एक तरीके का ये इकोटोन बन रहा है, यहाँ से सॉल्ट वाटर, यहाँ से फ्रेश वाटर, तो ये क्या हो गया? इकोटोन। और इकोटोन में डाइवर्सिटी हमेशा ज़्यादा होती है। आगे समझते हैं, इसके Features समझ लेते हैं। तो पहला है टाइडल फ्लक्चुएशन। जब टाइड्स आती हैं, बोले तो ज्वार भाटा आते हैं, तो क्या होता है, यहाँ फ्लक्चुएशन होता है, बादल पानी ऊपर जाता है नीचे जाता है, तो सैलिनिटी भी कम ज़्यादा होती रहती है। So estuaries are influenced by the rise and fall of tides which can cause change in water level and salinity, ठीक है ना। जब ज्वार भाटा आएगा तो पानी ऊपर तक चला जाएगा, तो यहाँ खारापन बढ़ जाएगा, ठीक है ना। जब वापस जाएगा तो जो फ्रेश वाटर यहाँ ज़्यादा फैल जाएगा तो कम हो जाएगा खारापन, सैलिनिटी कम हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर टाइडल फ्लक्चुएशन देखने को मिलते हैं। दूसरा, ये मिक्सिंग जोन है, ठीक है ना, क्योंकि मिक्स हो रहा है कैसा पानी, फ्रेश वाटर एंड साल्ट, यानी लवणीय जल और क्या बोलेंगे साफ पानी जो भी हो, ठीक है। The mixing of fresh water and salt water creates a gradient of salinity within the estuary. यहाँ पर सैलिनिटी का एक ग्रेडियंट होता है कि यहाँ पर जहाँ से पानी इधर से इधर की ओर आ रहा होगा मान लो, तो यहाँ पर सैलिनिटी कम होगी, यहाँ पर बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, और यहाँ पर सैलिनिटी सबसे ज़्यादा होगी। So lowest salinity near the river mouth, यहाँ पर सैलिनिटी कम होगी और यहाँ पर सैलिनिटी ज़्यादा होगी, and the highest salinity near the ocean. Vegetation की बात करें तो estuaries are often lined Lined with vegetation such as mangrove, salt marsh, grasses, ठीक है ना। ये एक तरीके क्या है, दलदल ही तो है, यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर ऐसा तो है नहीं खूब गहरा हो जाएगा, यहाँ नदी बह कर आ रही है, ठीक है ना। तो यहाँ मैंग्रोव फॉरेस्ट वगैरह यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा चूँकि जो मैंग्रोव वगैरह पाए जाते हैं या फिर वैसी वनस्पति पाई जाती है, ठीक है ना, जो दलदल में पाई जाती है, बोले तो वेटलैंड्स में पाई जाती है, तो वो क्या करते हैं, जो सेडिमेंट्स बह कर आते हैं उनको स्टेबलाइज करने में मदद करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर काफ़ी पेड़ खड़े हो जाएंगे, मैंग्रोव खड़े होंगे, ठीक है ना, झाड़ियाँ बड़ी बड़ी खड़ी होंगी, तो जो सेडिमेंट्स बह कर आते हैं वो सब यहाँ पर जमा होने लगते हैं, इकट्ठा होने लगते हैं। तो धीरे धीरे वो एक तरीके का हैबिटेट बनने लगता है, आवास बनने लगता है, तो वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। तो ये क्या होगा इसके फीचर्स। ओके, आगे समझ लेते हैं इसके फंक्शंस के बारे में। तो पहला तो एक हैबिटेट, ठीक है ना, यहाँ पर बहुत सारी जो स्पीसीज पाई जाती हैं, तो estuaries provide important habitat for variety of plants and animal species, ठीक है ना, including migratory birds, fish and shellfish. यहाँ मछलियाँ भी पाई जाएंगी, दोनों पाई जाएंगी, जो सैलिन वाटर वाली होती हैं, ठीक है ना, जो समुद्र से आती हैं वो भी यहाँ पाई जाएंगी, और जो फ्रेश वाटर नदी से मिल रही होती हैं वो भी पाई जाती हैं, क्योंकि दोनों फीचर्स यहाँ मिल रहे होते हैं। इसके अलावा बहुत सारी यहाँ पर स्पीसीज पाई जाती हैं, क्योंकि आपको पता है ये क्या एक इकोटोन है, यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा होगी। जब बायोडाइवर्सिटी होगी बोले तो अलग अलग जीव जंतु पाए जाएंगे, तो उनके हैबिटेट भी तो होंगे यहाँ पर। ओके, दूसरा क्या है, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, ये भी इसका एक फंक्शन है। Estuaries are important site for nutrient cycling with nutrients from fresh water and ocean water mixing to support diverse communities of plants and animals. जो estuary होते हैं वहाँ पर दो जगह से न्यूट्रिएंट्स आ रहे होते हैं, एक तो नदी से बहकर आ रहे होते हैं, ठीक है ना, जो लैंड एरिया होता है, तो नदी में कहाँ से न्यूट्रिएंट्स आएंगे, जो ज़मीन होती है, ठीक है ना। मान लो किसी का खेत है तो खेत में मान लो फर्टिलाइजर डाला, वो बहकर वहाँ से पानी नदी में पहुँचा, नदी से क्या पहुँचता है, estuary में। समुद्र में भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, मिक्सिंग हो रही होती है दोनों तरीके के न्यूट्रिएंट्स की, तो यहाँ पर जो प्लांट और एनिमल्स की बहुत डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। वाटर प्योरिफिकेशन, आपको बताया ना कि ये जो estuary होते हैं एक तरीके का वेटलैंड्स होते हैं, ठीक है ना, और वेटलैंड्स हेल्प करते हैं वाटर के प्योरीफाई करने में, ठीक है ना, जो वहाँ पर जो सेडिमेंट्स बह कर आते हैं उनको स्टेबलाइज कर देते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा फिल्टर कर देते हैं, अगर कुछ हैवी मेटल्स वगैरह हैं, भारी धातु हैं, तो उनको भी फिल्टर कर लेते हैं। So estuaries help to filter and clean water as it moves through the ecosystem, removing pollutants and excess nutrients, ठीक है ना। जैसे वहाँ पर पानी बह कर आएगा तो वहाँ पर पता है ना कि बहुत सारे जो दलदल वाली जो स्पीसीज पाई जाती हैं, ओके, मैंग्रोव्स वगैरह पाए जाएंगे, तो वो सब कुछ फिल्टर कर लेते हैं, कुछ इतना समझ लो।
कोस्टल प्रोटेक्शन, ठीक ना, वेजिटेशन एंड सेडिमेंट्स, जैसे कि मान लो ये है समुद्र, ठीक है ना, और यहाँ पर मिल रही है नदी, ओके। तो क्या होगा, मान लो कोई तूफान वगैरह आता है, ठीक है ना, तो होता क्या है, इसको प्रोटेक्ट करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, बहुत सारी ऐसी वनस्पति पाई जाती है, ठीक है ना। So vegetation and sediments in the estuaries, यहाँ पर सेडिमेंट्स जमा होते हैं बहुत ज़्यादा, गाद जिसको बोल सकते हैं, जो नदी से बहकर आती है, और बहुत सारे जो इसे कहते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट वगैरह पाए जाते हैं। तो होता क्या है कि मान लो कि मृदा अपरदन हो रहा है, ठीक है ना, मिट्टी नदी की तरफ से बहकर आ रही है, तो यहाँ पर बीच में पेड़ मिल जाते हैं, तो वो क्या कर लेते हैं, उसको रोक देते हैं, वो जो अपरदन होता है, इरोजन होता है, उसको रोक देते हैं। मान लो तूफान बड़ी तेज़ी से आ रहा है, तो, तो फिर बीच में क्या मिलेंगे, पेड़ मिल जाएंगे, जिससे कि जो कोस्ट होगा, ठीक है, जो तट होगा, उसको कम से कम नुकसान होगा। तो एक तरीके का एक कोस्टल प्रोटेक्शन भी, यानी तटीय जो तट होता है उसको भी प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये हो गया उसके क्या फंक्शन। तो एक तो habitat, nutrient cycling, water purification and coastal protection. आपको सब चीज़ें याद नहीं करनी, जैसे आपको ये तो पता ही है कि एक तरीके के ये दलदल बनेगा यहाँ पर, ठीक है ना, तो वेटलैंड्स में ये सब Features देखने को मिलते ही मिलते हैं, ओके। तो कुछ अपना दिमाग लगाओ, जैसे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग वगैरह कि यहाँ दोनों तरफ से न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं तो पोषक तत्व काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो हैबिटेट्स भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और जहाँ जहाँ आपको इकोटोन नज़र आ जाए, ठीक है ना, इसका मतलब बायोडाइवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ओके।